Good morning everyone. Central armed police force के अंदर assistant commandant की वैकेंसीज आउट हुई है और टोटल 300 प्लस वैकेंसीज इस बार आउट हुई है, जिसके अंदर काफी सारी जैसे CISF, ITBP, BSF, SSB जैसी पोजीशंस हैं। तो ये अच्छी एक जॉब अपॉर्चुनिटी है जिसके अंदर गेस्टेड पोजीशन आपको मिलती है। और अगर जनरल कैटेगरी के लिए कंसीडर किया जाए तो 20 से 25 साल का एज ग्रुप में बच्चा इसको दे सकता है। ओबीसी कैटेगरी में 28 इयर्स है और एससी एसटी कैटेगरी में 30 इयर्स तक की रिलैक्सेशन है एज को लेके। तो एक अच्छा पेपर है, सिंगल डे एग्जामिनेशन है। सिंगल डे एग्जामिनेशन हमेशा ही आसान होते हैं क्रैक करने, क्योंकि ये यूपीएससी की तरह, यूपीएससी सीएससी की तरह इतने एग्जॉस्टिव मेंस इसमें नहीं देना पड़ता। इंटरव्यू जरूर इस स्टेज के अंदर रहता है, इस एग्जामिनेशन में रहेगा। तो आपका जो CAPF central armed police force है, assistant commandant, इस पेपर के अंदर जो कि 6 अगस्त को कंडक्ट किया जाएगा। इस पेपर में एक दिन में दो पेपर कंडक्ट किए जाएंगे। पहला पेपर जनरल स्टडीज सामान्य ज्ञान है, जिसका सिलेबस यहाँ पे मैं आपसे शेयर करूंगा। ये 2 घंटे का पेपर है। उसके अलावा एक और पेपर कंडक्ट किया जाएगा जो कि 3 घंटे का पेपर है और एक्सक्लूसिवली इंग्लिश में ये पेपर लिया जाएगा, जिसके अंदर डिस्क्रिप्टिव इंग्लिश बोला जाता है। जो कंबाइंड मार्क्स हैं वो पेपर 1 और पेपर 2 के मिला के आपकी कट ऑफ बनती है, जिसके बेसिस पे आपको इंटरव्यू की कॉल आती है। तो इस तरह से ये पेपर कंडक्ट किया जाता है। जो जीएस वाला पोर्शन है इसके अंदर सिलेबस यहाँ पे दिया गया है। इसमें मेजॉरिटी आप देखेंगे यूपीएससी, क्योंकि इसको कंडक्ट करा रहे हैं तो आईएएस लेवल का जीएस आता है। स्टैंडर्ड हमें उठाना पड़ता है, कॉन्सेप्ट भी और फैक्ट्स भी। तो इन दोनों को अच्छे स्टैंडर्ड पे पेपर कंडक्ट किया जाता है। साथ ही साथ अगर इसमें सब्जेक्ट्स को देखोगे तो जो यूपीएससी के सब्जेक्ट है basic history, geography, polity, economy, science and environment, ये 6 सब्जेक्ट जो यूपीएससी में पूछे जाते हैं, सेम ये 6 सब्जेक्ट यहां पर भी पूछे जाते हैं। एक और एड ऑन यहां पे किया जाता है मैथमेटिक्स। यूपीएससी के अंदर हमारे पास सीसेट रहता है, यहां पे मैथमेटिक्स और रीजनिंग भी पूछा जाता है। तो टोटल 8 सब्जेक्ट इसमें पूछे जाएंगे, जिसमें मैथ्स, रीजनिंग और बाकी 6 सब्जेक्ट जीएस के हैं। अपार्ट फ्रॉम these 8 subject एक करंट अफेयर भी इसके अंदर पूछा जाता है। हर साल आप देखेंगे 12 से 15 सवाल करंट अफेयर के भी, आउट ऑफ 125 क्वेश्चंस 12 से 15 सवाल करंट अफेयर के भी इसमें रहते हैं। तो इस तरह से ये पूरा एग्जामिनेशन का कॉम्पोजिशन है। सिंगल डे एग्जाम है, 250 मार्क्स का एग्जाम होता है, 125 सवाल आते हैं, 1/3 नेगेटिव है। तकरीबन अगर कोई इसमें से 250 में से 125 प्लस अगर स्कोर करे तो उसका चांस है अच्छा खासा कि वो इंटरव्यू तक पहुंच जाएगा। जिसमें डिस्क्रिप्टिव में अगर आप ठीक ठाक भी स्कोर कर लेते हैं, 80-90 मार्क्स भी स्कोर कर लेते हैं, तो ये ठीक नंबर है और आप आराम से इंटरव्यू तक भी पहुंच सकते हैं। तो इस तरह का ये पूरा पेपर रहता है। इसके अलावा मैंने इसके बारे में एक डिटेल वीडियो भी बनाया है कि किस तरह से इस पेपर में और स्ट्रेटेजी रहेगी, डिटेल नोटिफिकेशन है, उसके भी लिंक नीचे शेयर किए गए हैं, डिटेल वीडियो और नोटिफिकेशन के।
अगर हम इस कोर्स को जो स्टार्ट करेंगे, टोटल 75, ध्यान से सुनिए, 75 डे कोर्स रहेगा जो कि 8 मई से स्टार्ट हो रहा है। दिन में 3 घंटे की क्लासेस रोज रहेंगी, 3 आवर्स डेली क्लासेस है। क्लासेस की टाइमिंग रहेगी, हर चीज को आप ध्यान से रखिए, 3 आवर्स डेली क्लासेस है। क्लासेस की टाइमिंग है 8 to 11 AM, morning 8 बजे क्लासेस शुरू होंगी और 11 बजे तक क्लासेस रहेंगी। इसमें 6 डेज अ वीक क्लासेस है, संडे को आपको क्लास नहीं होगी, टेस्ट कंडक्ट किया जाएगा संडे के दिन, राइट। इस तरह से ये पूरा स्केड्यूल आप लोगों का बनाया गया है। साथ ही साथ इसमें ना कि केवल पढ़ाया जाएगा, आपको कंप्लीट पेपर 1 और पेपर 2 पढ़ाया जाएगा। नोट्स इसके अंदर मिलेंगे, ये टेस्ट सीरीज इसका पार्ट नहीं रहेगा, नोट्स इसका पार्ट रहेगा। रेगुलर क्लास टेस्ट होंगे और जैसे ही आपका प्रीलिम्स क्वालिफाई होगा आपको इंटरव्यू की कॉल आएगी। हम यहाँ अपने सेंटर चंडीगढ़ में मॉक इंटरव्यू कंडक्ट करवाएंगे। साथ ही साथ हम इसके अंदर अगर कोई बच्चा बहुत दूर से है और वो हमारे साथ कनेक्ट होना चाहता है तो जूम के थ्रू भी हम उसको इंटरव्यू सेशन कंडक्ट जरूर करवाएंगे, राइट। इस तरह का ये पूरा कोर्स आपके साथ एग्जीक्यूट कराया जाएगा, जिसमें आपको कंप्लीट, ऐसा नहीं है कि ये फ्री कोर्स है तो इसमें क्वालिटी को कॉम्प्रोमाइज किया जाएगा। इंडिया के बेस्ट टीचर्स इसके अंदर आप लोगों को पढ़ाएंगे और इस कोर्स के थ्रू हम लोग जो है पूरा सिलेबस कंप्लीट होगा, साथ ही साथ आपको नोट्स भी प्रोवाइड किए जाएंगे। इस तरीके से ये पूरा कोर्स चलेगा। तो जैसा कोर्स का डिटेल है आप इस वीडियो के नीचे क्लिक करके डिस्क्रिप्शन में देख सकते हैं कि किस प्रकार का ये जो है कोर्स है और इसके अंदर जो है 8 में से कौन से सब्जेक्ट, जैसे पहला सब्जेक्ट मेरे साथ ही आपका शुरू होगा और संदीप दुबे सर के साथ मैथमेटिक्स से सब्जेक्ट शुरू होगा और मैं आपको इसके अंदर ज्योग्राफी भी पढ़ाऊंगा। तो इस तरह से ये पूरा कोर्स एग्जीक्यूट किया जाएगा। अगर इसके अलावा अगर आप कोई भी इंक्वायरी प्राप्त करना चाहते हैं तो ये हमारा ऑफिशियल नंबर है, इस पे आप हमें कॉन्टेक्ट कर सकते हैं और ये ऑफिशियल नंबर नीचे डिस्क्रिप्शन में भी आप लोगों के साथ शेयर किया गया है, राइट। तो इस तरह से थंबनेल आपका दिखेगा, इस थंबनेल पे आप क्लिक करके इस कोर्स को एक्सेस कर सकते हैं। कोर्स के लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए गए हैं। Thank you.